Hello students, today we will learn how to sum looking divide as per example. ये थोड़ा डिफरेंट काइंड ऑफ सम। सेवेंटी डिवाइड फाइव कैसे कर देखो, सेवेंटी को फाइव में डिवाइड करेंगे। फर्स्ट में सेवन फोर जा ट्वेंटी किया, क्योंकि अगर ट्वेंटी चला जाता है तो फिफ्टी बच जाए, फिफ्टी जब फाइव टेन जा फिफ्टी होगा, तो उसको सेवन फोर जा ट्वेंटी पहले ले लिया, तो जीरो से जीरो जाएगा जीरो, सेवन टू जाए फिफ्टी बचा, तो लास्ट में फाइव प्लस बना दिया यहाँ पे, फाइव टेन जा फिफ्टी, फिफ्टी से फिफ्टी जाए जीरो, तो इधर four plus ten equal fourteen, उसका आंसर हुआ फोर्टीन। ये अलग टाइप के में लिखा है, लेकिन इसलिए था सेवेंटी डिवाइड फाइव इक्वल फोर्टीन। पहले फोर में ले लिया क्योंकि फाइव टेन या फिफ्टी आता है तो फिफ्टी उसको अलग कर दिया, और लास्ट में फाइव टेन या फिफ्टी रख के उसको कंप्लीट किया। ठीक है, ऐसा देखो दूसरा है नाइन्टी है और उसको सिक्स में डिवाइड करना है, तो पहले सिक्स फाइव या थर्टी करा गया, तो नाइन्टी जीरो से जीरो और नाइन से थ्री जाए सिक्स पर सिक्सटी बच गया, तो सिक्स टेन या सिक्सटी, लास्ट में टेन होता है, जैसे सिक्स टेन या सिक्सटी मतलब उसी हिसाब से आपको दिमाग लगा कि थोड़ा करना पड़ेगा। ओके ठीक है सर, नेक्स्ट सम को एक समझा तो आपको कैसे करा जाएगा। जैसे सिक्सटी फोर डिवाइड फोर, तो पहले फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर लेना है, तो ट्वेंटी फोर आप सिक्सटी फोर से जाएगा तो बचेगा फोर्टी, फोर टेन या फोर्टी, फोर्टी से फोर्टी जाएगा तो जीरो, और six plus ten equal sixteen, answer आएगा सिक्सटीन। यहाँ पे लिख सकते हैं जो sixty four divide four equal answer sixteen, ऐसे लिख भी सकते हैं। ऐसे आपको पूरा कंप्लीट करना है। यहाँ पे दिया make question on the basis of the pictures and statement and then write their answer. There are three boxes, each box has twenty four bottle, एक एक बॉक्स में ट्वेंटी फोर बोतल है। Question how many total bottle are there in all boxes together, तो इसमें थ्री बोतल है, तो there are seventy two bottles in all the boxes together. कैसे ना three boxes multiply twenty four bottles, boxes three है और एक एक बोतल में ट्वेंटी फोर बोतल है, इसलिए उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा सेवेंटी टू बोटल्स। ओके ठीक है सर, आपको और एक समझा रहा हूँ। There are ten packets of sugar, ten packet sugar है। अशोक भाई paid one hundred ten for all the packets, सब पैकेट के लिए वन हंड्रेड टेन रुपीज़ दिया है। तो आंसर आपको लाना है कुछ, cost of ten packet sugar equal one hundred ten rupees, cost of of a packet sugar equal one hundred ten divide ten. अगर उसको टेन में डिवाइड करेंगे तो उसका आंसर आएगा टेन वन जा टेन, टेन से टेन जाएगा हंड्रेड, फिर टेन वन जा टेन, तो आंसर आएगा इलेवन, इलेवन रुपीज़ एक एक पैकेट को पड़ेगा।
Choose the correct alternative for each question and write its order alphabet in. जैसे दिया 12 divide 4 equal 3, 3 4 12, then 12 is written in multiplication factor as follow. Okay, A B C ऐसा ऑप्शन दिया है, आप उसको कौन सा कंप्लीट होगा देखो, 3 मल्टीप्लाई 4 इक्वल 12, उल्टा करेगा multiply return multiply factor of follow follow, ये वाला आंसर राइट होगा, जैसे सी नंबर का। नेक्स्ट आता है 48 6, तो 8 पुट द प्रॉपर साइन, कौन सा साइन लगेगा उसमें ना, डिवाइड का साइन लगेगा, क्योंकि 48 को 6 में डिवाइड करेंगे तो आंसर 8 आएगा, इसलिए 8 डी में करना है उसको। देखो ऐसे एमसीक्यू देखो मैंने सब में लगा दिया है, उसी हिसाब से आपको कंप्लीट करना है। ओके, नेक्स्ट ये भी दिया है, teacher will clear concept of multiplication division by divide is student in group as shown below. 15 box से 15 बॉक्सेस है ये, और उसको 3 मल्टीप्लाई 5 इक्वल 15, मतलब 3 3 बॉक्स अगर हम करेंगे, 1 2 3 4 5 बॉक्स, 5 5 बॉक्स अगर एक ग्रुप बनाएंगे तो कितना बॉक्स होगा ना, 3, ये 5 5 5 3, 15 डिवाइड 3 इक्वल टू 5, ठीक है, ऐसा है। 5 मल्टीप्लाई 3 15, उसको 3 3 अगर हम करेंगे एक एक बॉक्स में 3 3 3 ग्रुप बनाएंगे तो 15 मल्टीप्लाई 5, 15 को 5 में मल्टीप्लाई कर लो और आंसर आएगा 3। ऐसा आपको कंप्लीट करना है, सब करा हुआ आप चेक कर लो। ओके, वहाँ पे क्वेश्चन पूछा, teacher will be do the drilling in multiplication division by giving practical example to the student like how many tyres do 15 auto rickshaw have. 15 auto rickshaw का कि how many types 15 auto rickshaw है, 15 ऑटो रिक्शा का जो 15 टायर है तो कितना ऑटो रिक्शा का होगा, 12 मल्टीप्लाई 3, क्योंकि एक एक ऑटो रिक्शा का how many tyre do 15 auto rickshaw है, 15 ऑटो रिक्शा का कितना टायर है, 15 मल्टीप्लाई एक एक ऑटो रिक्शा का 3 टायर है, इसलिए 15 मल्टीप्लाई 3 इक्वल टू 45 टायर है। How many 50 rupees note make 500 rupees, 500 rupees में कितना 50 रुपीज़ नोट बनेगा ना, 500 को अगर 50 में डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा 10, तो टेन टेन नोट बनेगा। Disturbing 81 tamarind seed equally among 3 friend, 3 friends में बीच में 81 टेमरिंड सीड को अगर इक्वल डिवाइड करा जाए, बांटा जाए तो how many tamarind seed does each have one get ना, 81 डिवाइड 3 इक्वल टू 27।
सीड्स पड़ेगा। How many week are there in a twenty eight days? Twenty eight days में कितना वीक बनेगा ना, one week equal to seven days, इसलिए twenty eight divide seven equal to four. ऐसे आपको सब कंप्लीट करना है। ये देखो one two three four, four है एक एक ग्रुप में, तो कितना है वन टू थ्री है, फोर थ्री जा ट्वेल्व। ठीक है, ऐसे आपको सब करना है। सेवन मल्टीप्लाई फाइव, क्योंकि one two three four five six seven एक ग्रुप में है, तो कितना ग्रुप हो one two three four five group है, इसलिए सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। ऐसा करना है। मैचिंग में दिया है नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तो सिक्सटी थ्री को नाइन, ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर, इसीलिए ट्वेल्व को से, एट्टी फोर को मैच करना है। फोर सेवन जा नाइन्टी एट, इसीलिए उसको मैच करना है। ये सब करा हुआ आपको देखो, कंप्लीट करना है आपको। Next fill in the empty boxes with the help of tables. Eight multiply three equal to twenty four, three multiply eight equal to twenty four, four multiply six equal twenty four, six four multiply twenty four. इस तरह आपको ये भी पूरा कंप्लीट करना है। देखो सब किया हुआ है। ओके, मल्टीप्लिकेशन है, टू डिजिट का मल्टीप्लिकेशन है। थर्टी फोर मल्टीप्लाई फोर्टी फाइव, पहले स्टार्टिंग में इस वन वाला को मैं मल्टीप्लाई करना है। फाइव फोर जा ट्वेंटी, जीरो टू, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू सेवेंटीन। फिर नेक्स्ट नंबर को जब मल्टीप्लाई करेंगे एक नंबर छोड़ के आगे करना है। फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्स, ये नंबर छूट गया है उसका नीचे नहीं लिखना है। सिक्स और वन और फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन थर्टीन, थर्टीन ऐसे लिखना है। फिर उसको प्लस करना है। जीरो को zero, seven six thirteen, three one, one one two, three five, one को वन, ऐसे सब मल्टीप्लाई करके रखना है। देखो डिवाइड भी ऐसा करना है। डिवाइड मैंने पहले से भी करा हुआ है। नाइन को six seven, six hundred seventy five को अगर नाइन में डिवाइड करेंगे तो सिक्स सेवन जा सिक्सटी थ्री, उसको सेवन सिक्सटी सेवन और सिक्सटी थ्री का फोर बचेगा, फाइव उतर नीचे लाया फोर्टी फाइव हो गया, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। इस तरह आपको करके रखना है। सम भी करा हुआ। प्रॉब्लम सॉल्व को देखो कैसे करा हुआ प्रॉब्लम सॉल्व, ये सब कराया मैंने। If there are 96 pages in notebook then how many total pages are there in 8 notebook? Multiply है, there are in one books notebook का आला 96 पेज, तो 8 नोटबुक का, तो उसको 8 में मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करने से आंसर ये आता है। ये भी देखो, ये भी देख लो। ओके, ये भी देखो, how many piece each of length 7 meters will be made from 105 meters long string. तो इसे उसको करना है। ईच लेंथ ला सेवन फाइव सेवन मीटर और मेड बाय 105 लॉन्ग लॉन्ग को, तो 105 डिवाइड सेवन, सेवन में डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा ये 15। ठीक है, ये भी कंप्लीट करना है। By this way we can do all the sum at your home. Okay, उसको पूरा कंप्लीट करना है लेसन को।